वर्तमान में जिओ,कुसंग से बचो और भगवान का भजन करो। लेखक-स्वामी सत्यरूपानन्द महाराज जी। कर्म बड़ी सावधानी से करना चाहिए। यदि हमारे कर्म में स्वार्थ आ जाए तो उसमें दोष है। कर्म करते समय नाम यश की इच्छा नहीं रखनी चाहिए। भगवान से प्रार्थना करो और फल की आशा मत करो। हमें कुसंग से बचना है। कुसंग से राग, द्वेष, अहंकार आता है। भक्त को इनसे बचना चाहिए। स्वेच्छा अनुसार चलने से कुछ नहीं होगा। गुरु की बात मानकर चलो। भगवान से बोलना, या तो परिस्थिति बदल दो, नहीं तो मुझे सहने की शक्ति दो। मनुष्य को अपने कर्म फल को स्वयं ही भुगतना है, इसलिए उसे भगवान से सहने की शक्ति मांगनी चाहिए। सब कुछ भगवान की इच्छा से ही होता है, इसे स्वीकार करना है। स्वीकार नहीं करोगे तो कष्ट पाओगे। अपनी सभी बातें भगवान को बताओ। अस्वस्थ हो तब भी और स्वस्थ हो तब भी भगवान को बताओ। अपनी गोपनीय से गोपनीय बात भी ठाकुर को कहो। एक बात को सदा याद रखो, भगवान हैं, वर्तमान में हैं। अपने मन को भगवान से जोड़ो। उसके बाद मन में यह भाव रखो, भगवान जैसा रखेंगे वैसे रहूँगा। जाहि विधि राखे राम ताहि विधि रहिए। कोई भी परिस्थिति सदा नहीं रहती, बदलती रहती है। अच्छे दिन आते हैं, ये भी सदा नहीं रहेंगे। इस आशा मंत्र को याद रखो। कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, भगवान का नाम मत भूलो, बिसारो ना हरि नाम। यदि मन में संग्रह की वृत्ति है तो वहाँ विवेक से काम करना चाहिए। हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति हो रही है तो हम क्यों संग्रह करें। जब भी मन में मन विचलित हो तो अपने आप को पूछो कि तू क्या चाहता है, भगवान को या संसार को। तुम जगत में क्यों आए हो और क्या चाहते हो, ये सोचना है। यदि भगवान चाहिए तो अनावश्यक संसार की शक्ति छोड़ो। जीवन में उपयोगितावादी दृष्टि रखो। अनावश्यक वस्तुओं को अपने पास मत रखो। भगवान की इच्छा से जो मिला है उसमें संतुष्ट रहो, तब तुम्हारा चित्त शांत रहेगा। शांत चित्त में भगवान का प्रकाश दिखेगा। भगवान तुम्हारे हृदय में ही है। समय का सदुपयोग करो। हम सबके पास चौबीस घंटे हैं, तो अपने जीवन की उन्नति के लिए हमें कैसा उपयोग करना है, ये हमें ही तो सोचना है। अगर हम शांति चाहते हैं तो शांतिमय भगवान से जुड़ें। अच्छा आदमी बनने की कोशिश करें। अपने मन पर दृष्टि रखें। भगवान का भजन और संसार का काम करते करते जीवन यापन करें।
जैसा अपने गुरु ने बताया, वैसी साधना करते रहें। यदि हम ऐसा सोच सकें कि जो मिला है उसमें ही संतुष्ट रहना है, तब तुम आनंद में रहोगे। वर्तमान में जीने की कोशिश करो, संसारी लोगों के संग से बचो। जीवन में ऐसे आचरण करो कि संसार में दूसरी बार न आना पड़े और इसी जीवन में शांति मिल जाए। हमारे मन में संसार का आकर्षण नहीं होना चाहिए, क्योंकि सांसारिक आकर्षण से कभी शांति नहीं मिल सकती। आकर्षण तो भगवान की ओर होना चाहिए। हम संसार चाहते हैं और संसार हमारे अनुकूल होना चाहिए ऐसा सोचते हैं, पर ऐसा होता नहीं है। हमने पिछले जन्म में जो अच्छे बुरे कर्म किए हैं वह इस जन्म में भुगत रहे हैं। यदि उसकी पीड़ा से मुक्ति चाहते हो तो अपने अंतःकरण से भगवान से प्रार्थना करो। प्रार्थना में बहुत शक्ति है। हमारी मानसिक दुर्बलताओं को दूर करने का एक ही उपाय है और वह है भगवान से प्रार्थना।